Hi hello everyone, welcome and welcome back to my channel. So आप सभी का न्यू ब्लॉग में बहुत बहुत welcome है। सो फ्रेंड्स, आप लोग मेरी आवाज़ सुन के सोच रहे होंगे कि मैम की आवाज़ कैसी हो गई है। सो फ्रेंड्स, ना जाने मुझे मेरी आवाज़ को क्या हो गया है। वैसे मैं बहुत अच्छी हूँ, स्वस्थ हूँ एकदम। मेरी तबीयत ख़राब थी वो भी ठीक है, बढ़िया है, एकदम मस्त हूँ। बट मेरी आवाज़ को ना जाने क्या हो गया है, आवाज़ सही नहीं हो रही है। और फ्रेंड्स, ये मॉर्निंग का ब्लॉग है तो मॉर्निंग से स्टार्ट हो गए। और भी जो सारे काम थे वो मेरे मॉर्निंग में ही ख़त्म हो गए, मतलब सुबह नहाने से पहले ही कर लिए थे। तो अब तो मैं नहा ली हूँ, तो नहाने के बाद कर रही हूँ कपड़े वॉश। तो कल के कुछ कपड़े थे और कुछ आज के। तो बेटा तो अभी नहाया नहीं है, बस मैंने ही नहा लिया है। तो चलो ये कपड़े भी वॉश कर देती हूँ। और मैंने सोच लिया है कि अब सारे कपड़े पर डे मैं हाथों से ही वॉश किया करूँगी, क्योंकि मैं वॉशिंग मशीन से कपड़े धो धो के बहुत ज़्यादा हेल्थी हो रही हूँ। तो मेरे हस्बैंड भी बहुत गुस्सा करते हैं। और मैंने आप लोगों को बताया था कि मेरे हस्बैंड मुझसे मटका बोलने लगे थे, उस दिन मैं बहुत गुस्सा हो गई थी। सो फ्रेंड्स, मैं अपना कपड़ा वपड़ा तो धो लिया है, उसके एक डेढ़ घंटे बाद घंटे बाद का ब्लॉग है। सो डुग्गू रो रहा था बाहर के लिए, घर पे तो कोई है ही नहीं, तो बोल रहा था मम्मी बाहर जाना है, मुझे साइकिल चलाना है। मैंने ठीक है पाँच मिनट चला के आओ, और जब तक हम मतलब कपड़े वगैरह वॉश कर ले, वो मतलब सा, और सारे काम कर लेते हैं। और डुग्गू सुबह शाम साइकिल चलाता है और अच्छा भी रहता है, अच्छा है चलाए। तो यहाँ देखिएगा, तब तक डुग्गू बाहर घूमने गया है, जब तक मैं यहाँ लौकी की लौकी तैयार कर लेती हूँ, लौकी काट पीट के। तो ये देसी लौकी है, तो बहुत ख़तरनाक लौकी था सच में। इसको मतलब छीलने में लग गया था पंद्रह बीस मिनट, क्योंकि बहुत टाइट था, पका टाइप का हो गया था, क्योंकि ये देसी है तो हम खुद अपने हाथों से तोड़ के लाए थे। और फ्रेंड्स, आज का ब्लॉग पूरा ज़रूर देखना, आज कुछ मैं बताने वाली हूँ। तो मैं बताने क्या, मैं आप लोगों को दिखाने वाली हूँ, मिलाने भी वाली हूँ। एक बच्चा है छोटा सा क्यूट सा, तो आप लोग देख रहे हो डुगू के बराबर का होगा। सो ये बच्चा हमको मिला है कहीं खेतों पे, मतलब मम्मी और हस्बैंड गए थे बाहर, तो वहाँ खेतों पे टहल रहा था, रो रहा था, मतलब रास्ते में तो बहुत रो रहा था। तो जा साथ जाने के लिए, क्योंकि मम्मी उसकी मिल नहीं रही थी, तो फिर हस्बैंड और मम्मी लाए दोनों उसको घर पे, और आराम से उसको खाना आना खिलाने के बाद हम उसको ले जाएंगे पुलिस स्टेशन। वहाँ पे जाके मतलब जो भी कुछ लिखाना है वो लिखा देंगे। और मैं बच्चा जैसे मिला है बाहर, मतलब खेतों पे वहाँ पे घूम रहा था एकदम सुनसान जगह पे, तो वो बोल भी रहा था कि मम्मी के पास जाना है। तो हम मम्मी तो उसकी जानते नहीं हैं, तो हमने उसको मतलब घर पे ले आए, अब उसको छोड़ आएँगे पुलिस स्टेशन। जल्दी से मैं उसके घर भिजवाना है और मैं यहाँ खाना पीना जल्दी फटाफट बना देती हूँ। खा, खाना पीना फटाफट से बना के और खा पिला के मैं जल्दी से उसको भेजूँगी, बिल्कुल भी देरी नहीं करना है। और फ्रेंड्स, आप लोग अगर इस बच्चे को जानते हो तो तो मुझसे कांटेक्ट कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा ये वीडियो शेयर कीजिएगा जिससे ये बच्चा अपने घर जल्दी पहुंच जाए। और मुझे तो बहुत दुख हो रहा कि अपना बच्चा होता है और ना समझ देख रहे हो और कि अगर मेरा बच्चा होता दुख उसकी जगह तो कितना रोती, कितना दुख होता। उसकी माँ भी रो रही होगी, इंतज़ार कर रही होगी कहाँ गया मेरा बेटा। तो यहाँ मैं खाना खा लेती हूँ और बच्चे को भी खाना दिया था, बच्चे ने कुछ नहीं खाया है। तो यहाँ मैं अपने लिए खाना लाई हूँ, लौकी की सब्ज़ी और रोटी, खिचड़ी और ये है ऑनियन। तो मैं अब यहाँ बैठ के अच्छे से खाना खा लेती हूँ, फिर आप लोगों से मिलती हूँ। तो फ्रेंड्स, अब मैं खा लेती हूँ खाना और आप लोग भी खाना खा लीजिएगा। तो खाने में है खिचड़ी और लौकी की सब्ज़ी और दो प्याज के मतलब <laughs> पीसेस और और क्या कुछ नहीं, एक रोटी डाइट पे हूँ। तो फाइनली फ्रेंड मैंने खाना खा लिया है और यहाँ डुग्गू और ये दोनों बच्चे खेलने लगे हैं आराम से। अब थोड़ा बहुत इसको अच्छा लगा तो हमें भी अच्छा लग रहा है। तो फ्रेंड्स फाइनली मैं ऊपर आ गई छत पे, अपने कपड़े वपड़े उठा उठाने मतलब कल के डले हुए हैं, अभी तक उठा के नहीं ले गई। बहुत बड़ी आलसी राम हूँ और जो कपड़े धोए थे वो अब डालने आई हूँ। तो मैं खाना आना सब फ्री हो गई और वो बच्चा देखा आपने कैसे खेल रहा था, लेकिन बच्चे को मैंने भिजवा दिया है हस्बैंड से बोल के। तो पुलिस स्टेशन छोड़ के आते हैं और आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और आप अगर इस बच्चे को जानते हो तो मुझसे कांटेक्ट कीजिएगा। और फ्रेंड्स यहाँ मैं सारे कपड़े वॉश करके लाई थी तो मैं डाले दे रही हूँ और कुछ कपड़े आज के हैं और कुछ कपड़े कल के भी हैं और कुछ कपड़े रखे भी हैं और ये कुछ कपड़े परसों के थे वो कल धोए थे। तो तबीयत ख़राब होने के तबीयत ख़राब है इसलिए ये सब हो रहा है इतना लेट। और फिर मैं सोने के बाद मतलब कपड़े वपड़े डाल गई थी, फिर सोने के बाद दो ढाई घंटे के बाद का ब्लॉग है तो मैं बारह एक बजे एक बजे के टाइम सो गई थी, तीन बजे के टाइम जगी थी। तो इवनिंग का ही ब्लॉग है। तो यहाँ डुग्गू देखो परेशान कर रहा था, डुग्गू भी सो गया था और हम भी तो डुग्गू को हम प्यार कर रहे थे, लेकिन डुग्गू मान मान नहीं रहा था। डुग्गू हमेशा गुस्सा ही करता है। और यहाँ अपने बालों को हम कॉम कर लेते, क्योंकि सोने के उठने के बाद पता है बाल कैसे हो जाते, चिड़िया जैसे, और मेरे बाल तो कुछ चिड़िया जैसे हाई और हो जाते हैं। तो यहाँ हमने चलो बना ली चोटी, अब चलते हैं अपने काम करते हैं और बिस्तर बिस्तर भी लगा देते हैं। अपना बेडशीट बेडशीट लगाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हर घर में एक बार क्या हुआ था, कोई गेस्ट आ गए थे।
आ, कुछ दिन की पहले की बात है, गेस्ट आ गए थे, बाहर वाला रूम था और चादर वादर ऐसी पड़ी थी और इतना शर्म महसूस हुई थी। और वैसे बहुत अच्छा डला रहता अच्छा मतलब चादर वगैरह शर्ट सब, लेकिन उस दिन ऐसा मूड ख़राब हुआ कि जिस दिन किसी को आना था उसी दिन ऐसा डला था, तो बहुत बहुत बेकार लगता है, बहुत शर्म महसूस होती है। तो चलो बेडशीट भी, बेडशीट तो लगाना ज़रूरी था, झाड़ू बेडशीट ये तो ज़रूरी रहता है, तो मेरा बेडशीट लग गया। और अब चलती हूँ डुगू को देखने, बाहर वो गया है खेलने, तो शाम का टाइम है इवनिंग का, तो बच्चे खेलते हैं। तो साइकिल चलाने गया, तो साइकिल चलो देख लेते हैं क्या कर रहा, तो वो आया नहीं। फिर मैं इवनिंग के टाइम ऊपर ही चली गई, फिर मैंने बच्चे को ऊपर से देखा, डुग्गू को खेल रहा था। तो यहाँ मैं कपड़े उठा लेती हूँ, सुबह जो डाल के गई थी वो कपड़े हैं। और और क्या, ये साड़ी भी डाल गई थी ना, जो साड़ी आपने डालते हुए नहीं देखा था, लेकिन बाद में डाल गई थी मेरे ख्याल से, नहीं बाद में नहीं डाल गई थी, ये उधर की साइड डली थी, तो मैंने थोड़ी देर पहले इधर डाल दी थी। और ये देखो डुग्गू साइकिल चला रहा है, बुला रही हूँ बट आने का नाम नहीं ले रहा है। और ये मिर्ची है, शाम होगी, चलो ले चलते हैं नीचे। और मैं मिर्ची रखी आई और आज तो फोल्ड करने वाली हूँ कपड़े यहीं पे ऊपर, तो मैं मेट लेके आई हूँ, चटाई लेके आई हूँ और मैं यहीं पे बैठ के आराम से अच्छे से, मतलब हवा चल रही थी, ठंडा ठंडा कूल कूल मौसम था, इतना भी गर्म नहीं था बट इतना भी ठंडा नहीं था, तो तो मौसम बहुत अच्छा था। तो सोचा इधर ही फोल्डिंग कर लेते हैं और नीचे तो रोज़ ही ब्लॉग शूट करते हैं, थोड़ा आपको भी अच्छा इंटरेस्टिंग लगेगा क्योंकि अलग अलग जगह पे जो ब्लॉग रहते हैं ना तो अच्छा लगता है ना। और फ्रेंड्स आप लोगों को किस टाइप के ब्लॉग पसंद है आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और फ्रेंड्स आप लोग को ये ब्लॉग कैसा लगा फ्रेंड्स ज़रूर बताइएगा मुझे। और आप लोग इस वीडियो को ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, इस बच्चे को छोड़ रखी तो।